panchayti raj से जुड़े 20 ऐसे क्वेश्चंस अगर आपसे panchayti raj से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा तो I hope इन्हीं से पूछा जाएगा। बस आपको इस वीडियो को ध्यान से एक बार देखना है। तो चलिए करते हैं शुरू। आज का सबसे पहला प्रश्न है, भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है रिपन को, यानी कि लॉर्ड रिपन को। तो भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट है नंबर दो, भारत में panchayti raj का शुभारंभ कब हुआ? तो ये हुआ था दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। ध्यान रखना है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सबसे पहले भारत में panchayti raj लागू किया गया। नंबर तीन है, भारत में panchayti raj का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो भारत के पहले जो प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसको लागू किया गया। नंबर चार है, panchayti raj का शुभारंभ हुआ यानी कि कहाँ से हुआ था? तो अगर राज्य आपसे पूछा जाएगा तो राजस्थान, और राजस्थान के नागौर जिले से इसको शुरू किया गया था, राजस्थान के नागौर जिले से। नंबर पाँच है, आंध्र प्रदेश में panchayti raj कब लागू हुआ? आंध्र प्रदेश में तो ये हुआ था ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, यानी राजस्थान के बाद ये आंध्र प्रदेश में लागू हुआ था। नंबर सिक्स है, पंचायती यानी पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु है, तो ये होते हैं इक्कीस वर्ष, और आर्टिकल है दो सौ तैंतालीस का सब आ, सेक्शन छः, तो इक्कीस वर्ष। नेक्स्ट है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब किया गया? तो ये किया गया था नाइनटीन नाइन्टी थ्री यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में। नंबर आठ है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन किसकी सिफारिश पर किया गया? तो ये किया गया था एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पर। ध्यान रखना, एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पर इसको आ, किया गया था। नेक्स्ट है नंबर नाइन, panchayti raj को संवैधानिक दर्जा किस संशोधन के द्वारा दिया गया? तो ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया था, और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पर हुआ था। नंबर दस है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद panchayti raj अधिनियम का निर्माण करने वाला पहला राज्य था कर्नाटक। ध्यान रखना, सबसे पहले panchayti raj जो लागू किया गया था ये कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था राजस्थान के नागौर जिले में, उसके बाद आंध्र प्रदेश, लेकिन संशोधन के बाद, यानी कि संशोधन के बाद तो ये कहाँ पर हुआ था? कर्नाटक में सबसे पहले। इलेवन है, बलवंत राय मेहता समिति का गठन, ये हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में, बलवंत राय मेहता समिति। अशोक मेहता समिति का गठन ये उन्नीस सौ सतहत्तर में किया गया था, अशोक मेहता समिति। थर्टीन है, पीवी के राय समिति, इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पिचासी में। तो बलवंत राय मेहता सत्तावन, अशोक मेहता सतहत्तर और पीवी के राय उन्नीस सौ पिचासी। नेक्स्ट है फोर्टीन, चौसठवां संविधान संशोधन किया गया, ये किया गया था नाइनटीन एट्टी नाइन में, यानी कि उन्नीस सौ नवासी में चौसठवां संविधान संशोधन।
नेक्स्ट है एल एम सिंघवी सम, समिति का गठन, यानी इस समिति की सिफारिश पर ही तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है किया गया था, तो ये हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। सिक्सटीन है panchayti raj की अवधि पाँच वर्ष किस अनुच्छेद के अनुसार की गई? तो ये की गई थी दो सौ तैंतालीस के अनुसार, यानी panchayti raj की अवधि पाँच वर्ष जो की गई थी, आर्टिकल दो सौ तैंतालीस। सेवनटीन है panchayti raj का विघटन समय से पूर्व होने पर शेष समय के लिए निर्वाचन किया जाता है, यानी कि अगर मान लीजिए panchayti raj का विघटन हो जाता है, किसी कारणवश कर दिया जाता है, तो जो टाइम बचा है अगर वो टाइम छः माह से अधिक है, तो छः माह से अगर ज़्यादा है तो इलेक्शन जो है छः माह के भीतर भीतर कराना अनिवार्य है, दोबारा निर्वाचन। लेकिन अगर टाइम छः माह से कम है तो निर्वाचन कराना कोई अनिवार्य नहीं, यानी कि इन, उस कंडीशन में निर्वाचन नहीं किए जाएंगे। एटीन है panchayti raj के त्रिस्तरीय ढांचे का प्रावधान किया गया, ये क्या था तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। नाइनटीन है नगर निगम यानी नगर निगम को सर्वप्रथम मद्रास में कब की गई, यानी नगर निगम को जो लागू किया गया था, आप कह सकते हैं शुरुआत की गई थी, तो एक सबसे पहले की गई थी मद्रास में, और कब की गई थी? उनतीस सितंबर सोलह सौ अठासी में। ट्वेंटी है नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए कितना भाग आरक्षित रहता है? तो रहता है वन अपॉन थ्री, यानी कि एक बटा तीन भाग आरक्षित रहता है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। देखिए काफ़ी हेल्पफुल ये आने वाले एग्जाम्स के लिए वीडियो आपके लिए होने वाला है, तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।